आज हम मानने कलेक्टर साब के कारेले में जाकर और महामहीम राज्यपाल के नाम से ग्यापन दिया है क्योंकि हमारे जाववा जिले में और आज पास के जिलों में चाया अली आजपूर हो चाया रतलाम हो वहां के इस्तिति रोज फोर आ रहा है हमने बड़ी मुश्किल से मजदूर गुजरात महाराष्ट और उदर यूपी तरब से बड़ी मुश्किल से लोगों को यह लाए और लाके अपने में घर में बेठे पर लाने के बाद सरकार ने कहा था कि हम अनाज की खाने की वहस्ता पूरी करेंगे विदर पर्थान मंत्री कर रहे हैं 20 लाग करोड रुपया मैंने गरीबों को ले दिया शेंशन करके भीज दिया राज्यों को वह 20 करोड कहां गया है 20 लाग करोड वह अगर होता था आज लोग भुके निमरते उसी तरह से पाने की वहस्ता पानी नहीं मिल रहा अब पाने बारिस हो गया तो इसे प परिबों के माना जान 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 भी खोडे हैं बाजबा के नेता जा जाके अपने घर के आसपास जांब है और वह बाज दूसरी बाजू खुदुआ लिया और जहां हमने परस्ताव दिया जान पानी नहीं है वह पानी के लिए वहां पर सोर्स उपलप्द कराए जाए जाइन उसके टोब भागा ने खाद यहां पर हो रही है इस बात को लेकर हम लोगा।day का काम और सुदूर शडक, वहोगों इसलुन काम काम करने के टार्वन का में सुदूर शडक कार रोड काम शुरू करें रोजगार काम कारीं लाखों लोग आज यहां पर बेरोजगार बेंड के बेटे हैं और भूख के मारे वापस जा रहे हैं वापस गुजराद और महारास्ट जाने का उनुने तर्तायरी कर लिए गाड़ें भर बर के जा रहे हैं बड़ी मुश्किल से यह और वहां जाके और कोरोना के चकर पड़ जाएंगे बसके आये थे और वापर होंगे तो यह मना आदिवाशी भयाई मजदूरों को गेर आदिवाशी भाई अपने मजदूरी डाल रोटी के लिए इदर घुम रहे हैं उनको रोजगार क्यों नहीं दे रहे हैं सरकार जिला प्रसासन उसको मना इस टिक हैं यह हमारे वन उसे मांग है उसी तरह से सोशाइटी में आज बारिश हो गई खाद नी बीज नी और लोग खेत खाली पड़ा है लोग खाने का नी यह तो जमीन में कैसे बीज बहेंगे वह बीज हर सोशाइटी में उलत करा है यह मेरी कलेक्टर से मांग हमने की है और राज्यपाल को भी हमने लिखा है कि आपकी सरकार को कान पकड़ो नींद उड़ाओ तब जाके उसका काम होगा नितों बने लोग बने कई खेत खाली रहे जाएंगे उसी तरह से हमारे कई बने लोगों के बेरोजगार लोग है यूवाओं को रोजगार देंगे यूवाओं को रोजगार क कर रहा है भूग अलग हमला कर रही है तो कहां कैसे बचपाएंगे गरिब लोग ये मेरी मांग है कि कलड़ साब तकाल उसकी वैस्टा करें और महामहिम राज्यपाल को एक कापी और भेज रहे हम एक कापी हमने दे दी है इंडरेस के महामहिम को कलक्टर को परतिलिपी दी है और वो कापी हम लोग भापे भेज रहे हैं तो यह इस्टिती बनी हुई है तो मेरी पुनह कलेक्टर महोदेश से और महामहिम राज्यपाला और परदेश के मानने मुख्यमंतरी से अनुरोध है कि जाववा रतलाम अलियागपूर और जो आदिवाशी जिशेतर हैं उसमें मजदूर भोके मर रहे हैं और उनको रोजी रोटी के लिए वापस उनको जाना पड़ रहा है गुजरात महाराश्ट में उनको रोके और उनको रोजगार दे यह हमारी मांग है स्क्रीव राट दो वोन है नाम ले रहे हैं कि हाईकबान तो उनके निर्देश पर मद्ध्यपरदेश की चुनी मी सरकार चुनिवी सरकार को खरीद फरोग 35 करोड़ 50 करोड़ रुपे दे के विधायकों को खरीद के चल्ची भली परजा लोगतांतरिक सरकार थी उसको गिराई और नई सरकार बना ली तो एक तरफ शीवराज के देख धर्मे का पालन करो राजधर्मे का पालन करो तो यह विपात क् कियों नहीं पालन किया उन्होंने सरकार गिराने में पेशे के दम पे सरकार बना ली तर आस 15 मंत्री केमिनेट में रहेे हैं जब्यक्त सरकार के पूरे मंत्री मंदल होना चीशार फेसला ले रहे हैं और परदेश के बारा बजगी यह हालत बड़ी दैनी की हुई है उसी तरह से कई परिशानिया यहां पर आई हुए तो उसको देखें कि आपने राज धर्में और धर्म को निभाने के लाए तो पर आज लोग तंत्र की हत्या की है केंद्र के बना नेत्रोत में कि उनके इसारे पर सरकार गिरी गिराई हमने शीवराज जी खुद कबूल कर रहे हैं तो उसके हम निंदा करते हैं केंद्र सरकार आप राजस्थान में जेचे मध्यपरदेश में राजस्थान में गिराने के लिए पहुंच रहे हैं 25-40-40-40 करोड रुपया लेके जाके कि कोई किसी को बना बिकनी की जरुवत निये लोगतंत्र में जिस तरह से मध्यपरदेश से साथ उन्होंने चलावा किया है वह ऐसा राजस्थान में ने करने दे क्योंकि पेशे के दम पे जो 20 करोड रुपया 20 लाग करोड रुपया मंजूर किया मोदीजी वह इसी काम के खरीदने के लिए मजदुनों को नोजवानों को रोजगार के लिए यह स्विधायक को और सांचत को खरीदने के लिए ही मोदीजीना 20 लाग करोड रुपया वो दिया है और उसी तरह से यह सब सारा गतिजिया लोगतंत्र खतम हो जाएगा और हिटलर साही पूरे देश में करने का काम उपर वाले नेत्रोद कर रहा है यह बड़ी दुख का बात है अधीकारियों का विट्रांसपर आवकाशारी जो भाजपा के विचार धरा के जो लोग है रसे विचारधारा के लोग उनको पोश्ट कर रहे हैं और जो लोग इमानदारी के अपर हठाके और प्राइगनिती करन पूरी सरकार में कर दिया तो वह भी बड़ा दुख का विशे है भुष में किस तरह से लोग तंत्र बचेगा किस तरह से प्रशासन चलेगा उसका कोई अंदाजा नहीं लगा सकते हैं थैंक यू